नमस्कार दोस्तों, ये हमारे पास में Usha का table fan है और ये चल नहीं रहा है। तो दोस्तों आज इस फ़ैन को हम रिपेयर करेंगे और इसका स्टेप बाय स्टेप फॉल्ट देखेंगे, इसको कहाँ चेक करना है और इसको कैसे रिपेयर करना है। तो दोस्तों video पर अंत तक बने रहें दोस्तों। चलिए दोस्तों मैं फ़ैन को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों इसको हमें दबाकर अलग कर लेना है इस तरह से। अब दोस्तों हमें सबसे पहले यहाँ पर वोल्टेज चेक करना है कि वोल्टेज जो है वो यहाँ पर आ रहे हैं या इसकी ये मेन लीड ख़राब है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमें इसके वोल्टेज वगैरह जो हैं वो चेक करने हैं। और दोस्तों मेन लीड में मैंने इसको सीरीज़ में लगाया है। अब हम क्या करते हैं, मीटर को एसी वोल्ट पर सेट कर लेते हैं। एक प्रॉप को ग्राउंड पर ले लिया और दूसरी प्रॉप जो दोस्तों है वो है इसकी ये ब्राउन वाली। तो सबसे पहले तो हमें ब्राउन पर लगाकर इसके वोल्टेज चेक करना है कि इसमें पावर आ रही है या नहीं। तो देखिए ब्राउन पर लगाता हूँ तो वो पावर जो है इसमें आ रही है, ठीक है। अब हमें इसका एक एक स्विच ऑन करना है, देखिए, और यहाँ पर भी देखना है। तो देखिए इसमें पावर आ रही है। इसी तरह से अगर इसको देखते हैं तो इसमें भी और इसको भी चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों पावर तीनों स्विचेस में आ रही है, इसका मतलब यही है कि प्रॉब्लम जो है वो यहाँ पर नहीं है, प्रॉब्लम मोटर में हो सकती है। तो चलिए मैं मोटर को भी ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों आप मोटर को ओपन करने से पहले अगर चाहें तो एक बार इसको कंटिन्यूटी पर भी चेक कर सकते हैं या फिर इसको सीरीज बोर्ड पर इसकी कॉइलें चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसकी कॉइलें कैसे चेक करते हैं, चलिए मैं ये भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों इसकी कॉइलें चेक करने के लिए आप इसके सारे बटन ऑफ कर दें, एक भी बटन ऑन ना रखें, ठीक है। इसके बाद एक आप सीरीज वायर ले लें, आप यहाँ पर लगा सकते हैं ग्राउंड पर, ठीक है, और दूसरी वायर इसमें एक एक करके भी लगा के देख सकते हैं। अगर दोस्तों स्विचेस ख़राब होंगे या एक आध कॉइल ख़राब होगी तो हमारी डायरेक्ट लगाने से भी पता चल जाता है। पर दोस्तों फ़िलहाल इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम लग नहीं रही है। चलिए फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए सीरीज़ हमारी ग्लो हो रही है और अगर मैं इसको लगाता हूँ तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब यही है कि हमारी मोटर में ही कुछ गड़बड़ है। तो चलिए मोटर ही ओपन कर लेते हैं। दोस्तों ये चार स्क्रू खोलने के बाद मोटर का सामने का कवर जो है वो अलग हो जाता है। अब दोस्तों हमें ये पीछे का स्क्रू भी यहाँ से ओपन करना है।
अब दोस्तों हमें ये वाला स्क्रू भी अलग करना है, एक स्क्रू यहाँ है, ये दोनों स्क्रू निकाल देना है। दोस्तों मोटर को अलग कर लिया है, चलिए मैं इसके सारे वायर भी अलग कर देता हूँ। दोस्तों अब हमारे पास बचती है ये मोटर, और मोटर के ये स्क्रू जो लगे हैं इस साइड में, इनको खोलकर मैं इसका ये भी अलग निक-, निकाल कर रख देता हूँ। दोस्तों एक इसमें कैपेसिटर का भी स्क्रू है, मैं कैपेसिटर भी अलग कर देता हूँ। ये वाला स्क्रू जो लगा है इसको भी ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों इसका कैपेसिटर भी अलग कर दिया है। अब ये इसका सारा सामान जो है वो हटा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं मोटर के बारे में। देखिए दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम बहुत सारी मोटर में देखी गई है और मैं इस तरह की प्रॉब्लम को रिपेयर करता रहता हूं, पर आज मुझे लगा क्यों ना इस पर एक कंप्लीट video बना दिया जाए। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब हम सबसे पहले इसको चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, अगर मैं इसको सीरीज चेक करता हूँ, सीरीज ठीक है, और ये हमारी ग्राउंड की वायर होती है, ये हमें लगाना है लाइट में डायरेक्ट, और बाकी ये तीन वायर जो है ये हमारी रेगुलेटर पर जाती हैं जो कि हमारे स्विचेस होते हैं। तो देखिए अगर इस तरह से मैं चेक करता हूँ तो इसमें किसी भी वायर लगाने पर मोटर नहीं चल रही है। दोस्तों इस कंडीशन में ज़्यादातर हमारे ग्राउंड जो है वो ख़राब हो जाता है। ठीक है, अगर आप इनको आपस में शॉर्ट करेंगे सीरीज की वायर को तो ये ज़्यादातर काम करती हैं और ग्राउंड हमारा काम नहीं करता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए अगर मैं इस वायर को शॉर्ट करता हूँ तो देखिए ये मोटर हमारी घूम रही है और ये बिल्कुल ठीक काम कर रही है। पर दोस्तों ये जो काम कर रही है ये असल में उल्टी साइड को घूम रही है। इस साइड को अगर हम इसको घुमाएंगे तो पहली बात तो ये कि मोटर हवा नहीं देगी, ठीक। और दोस्तों दूसरी बात ये है कि अगर हम इसको इस तरह से चला देंगे इन दोनों कॉइलों पर वायर लगाकर, तो ये मोटर हमारी पाँच मिनट में ख़राब हो जाएगी, यानी कि कह लीजिए कि जल जाएगी। क्योंकि दोस्तों ये इसके कॉइलों के कनेक्शन है, high speed, low speed, medium के, और दोस्तों ये इसका पावर का है। ठीक है, तो अगर हम पावर पे ना लगा के डायरेक्ट ही रेगुलेटर की वायर पे लगाएंगे तो फिर ये मोटर बहुत ही जल्दी दो चार मिनट में ही फूक जाएगी। अब दोस्तों हमें इस वायर को ठीक करना है, तो ये वायर कैसे ठीक करते हैं चलिए मैं मोटर को ओपन करके आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इसके सारे कवर अलग करने के बाद में अब मैं इसका रोटर भी निकाल देता हूं। देखिए ठीक, और ये मैंने अलग कर दिया है। अब दोस्तों हमें इसमें क्या देखना होगा, देखिए ये हमारे पास में मोटर जो है ये कॉपर में भरी हुई है। यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, आप इसे हीटिंग सेंसर भी कह सकते हैं, बहुत से लोग इसे ऑटो कट भी बोलते हैं और भी तरह-तरह के कई मैकेनिक अलग-अलग नामों से इसको जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर इसके कनेक्शन को ओपन करना होगा। दोस्तों आप किसी हल्की चीज़ का यूज़ करें, कांती वगैरह से ना काटे, कहीं वायर ख़राब ना हो जाए, ठीक है। और इसको ओपन करने के बाद में मैं आपको बताता हूँ आपको इसमें क्या करना है। देखिए दोस्तों, हमने मोटर को अलग कर लिया है और इसकी सारी कॉइलें जो हैं वो बाहर आ गई हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये तीन जो कॉइलें हैं ये इसकी रेगुलेटर वाली हैं जो कि स्विचेस पर जाती हैं। तो ये कॉइलें तो बिल्कुल ठीक हैं, हमें इनको नहीं छेड़ना है। इसके साथ ही ये हमारी वो ग्राउंड वाली वायर है जिस पर पावर नहीं आ रही है। तो दोस्तों आप साफ-साफ देख सकते हैं कि इसकी वायर जो है वो एक सेंसर में आई है। देखिए ये एक सेंसर में आई है और सेंसर से होकर ही ये सीधे हमारी मोटर में गई है, ठीक है। इसी तरह से एक कैपेसिटर से भी वायर आई है जो इसके साथ ही मोटर में गई है और दूसरी कैपेसिटर की वायर जो है वो डायरेक्ट मोटर में गई है। दोस्तों इस मोटर को कैसे चेक करते हैं और इसको कैसे रिपेयर करेंगे, दोस्तों ये सब जानने के लिए आपको नेक्स्ट video देखना होगा, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है। इस वीडियो को हम लोग यहीं पॉज कर देते हैं और इसके आगे की जानकारी मैं आने वाले वीडियो में दूंगा। दोस्तों आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।